Hello and welcome everyone, स्वागत है आपका मेरे official YouTube channel agriculture success point पर। और आज अपने बात करेंगे DDL के बारे में, diffuse double layer के बारे में, क्या होता है, कौन-कौन सी इसकी प्रॉपर्टीज होती है और कौन-कौन से फैक्टर DDL को इफेक्ट करते हैं। लगभग 10 मिनट का लेक्चर ही है, ठीक है। इसके अंदर अपने DDL के बारे में कंप्लीट पढ़ेंगे। छोटा सा टॉपिक है लेकिन क्वेश्चन बहुत बनते हैं यहाँ से, लगभग 3-4 क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बनते हैं जो आपके हर साल किसी न किसी competition exam के अंदर देखे जाते हैं। इसके अलावा अपने सोइल केमिस्ट्री के लगभग 4-5 टॉपिक रह गए हैं, फिर अपनी सोइल केमिस्ट्री भी कंप्लीट हो जाएगी। मेरी तरफ से सोइल साइंस आपको कंप्लीट करा दी जाएगी। यदि आपको लगता है कि हमारा ये टॉपिक भी रह गया है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर मेरे को ज़रूर बताना कि सर ये हमारा टॉपिक रहता है, तो उसको भी अपने कवर करेंगे, ठीक है। अपना सोइल केमिस्ट्री के अंदर एक लैंड कैपेबिलिटी क्लासिफिकेशन रहता है और एक सोइल सर्वे रहता है, रिमोट सेंसिंग रहता है, एक जिट्टा पोटेंशियल वाला भी रहता है। लगभग 4 या 5 टॉपिक रहते हैं, उनको अपने कवर कर लेंगे, ठीक है। तो आज अपने बात करने जा रहे हैं DDL के बारे में, ठीक है। कल की जो क्लास थी उसके अंदर अपनों ने DDL के बारे में थोड़ा बहुत बेसिक सा पढ़ा था, ठीक है, लेकिन आज अपने कंप्लीट जो है उसको करने जा रहे हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना और वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर करना, ठीक है। कल की जो क्लास थी वो पूरी आयन एक्सचेंज पे रही थी। तो देखिए DDL की फुल फॉर्म क्या होती है, diffuse double layer, ठीक है। इसका डायग्राम वही रहना है कि कोलॉइड है, इसके अंदर पहली लेयर कौन सी होती है, नेगेटिव चार्ज वाली होती है, ठीक है। इसके बाहर पॉजिटिव जो है यानी कैटायंस जो होते हैं उनका एड्जॉर्प्शन हो जाता है, कैटायन आके जो है कोलॉइड की आउटर सरफेस पे जुड़ जाते हैं, ठीक है। अब मैंने आपको इनके नेम भी बता रखे हैं कि कौन सी लेयर को किस नाम से जाना जाता है। जैसे जो फर्स्ट लेयर है इसको अपने क्या बोलेंगे, नेगेटिवली चार्ज्ड लेयर, ठीक है, क्योंकि इस पे कौन सा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है, तो इसको नेगेटिवली चार्ज्ड लेयर भी बोला जाता है। और इसको किस नाम से जाना जाता है, इमोबाइल लेयर, ठीक है। जैसे अपने प्लांट न्यूट्रिएंट टॉपिक किया था उसके अंदर देखा था मोबाइल और इमोबाइल न्यूट्रिएंट। मोबाइल जो मूवमेंट कर सकते हैं और इमोबाइल जो प्लांट्स के अंदर जो है इमोबाइल नहीं, इमोबाइल होते हैं, मतलब मूवमेंट नहीं करते हैं, अवेलेबल फॉर्म के अंदर बहुत कम होते हैं। तो ये जो है एक नेगेटिवली चार्ज लेयर होती है, इमोबाइल लेयर बोलते हैं, या इसको क्या बोला जाता है, फिक्स्ड लेयर भी बोला जाता है, क्योंकि कोलॉइड पे बेटा नेगेटिव चार्ज ही रहता है, इसलिए इसको फिक्स्ड लेयर भी बोला जाता है। और इसको किस नाम से जाना जाता है, negatively charge layer, immobile layer, fixed layer, और एक इसका मेन इंपॉर्टेंट नाम स्टर्न लेयर।
ठीक है, ये चार इसके नाम है, negatively charged layer, immobile layer, fixed layer और स्टर्न लेयर है। ठीक है, तो ये जो आपकी फर्स्ट लेयर होती है। जो सेकंड लेयर है इसको बोला जाता है पॉजिटिवली चार्ज्ड लेयर। ठीक है, और इसको किस नाम से जाना जाता है, तो इसको डिफ्यूज लेयर के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, और इसको किस नाम से जाना जाता है, तो और इसको हेलमोटज के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो ये जो है इसके अदर नेम है, तो इनको अच्छे तरीके से आपको नाम को याद रखना है, नेम से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, अब देखिए ये दो लेयर है। ठीक है, पहले वाली नेगेटिवली चार्ज लेयर, दूसरे वाली पॉजिटिवली चार्ज लेयर, इसको डिफ्यूज लेयर के नाम से जाना जाता है। तो दो लेयर होगी। ठीक है, तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, diffuse double layer. ठीक है, डिफ्यूज लेयर ये रही, दोनों लेयर है, इसलिए इसको बोल दिया डबल डिफ्यूज लेयर। ठीक है, समझ आ गया। अब इसके अंदर क्वेश्चन क्या पूछा जाता है कि स्टर्न लेयर में कौन सा चार्ज होता है, फिक्स्ड लेयर के अंदर कौन सा चार्ज होता है, डिफ्यूज लेयर में कौन सा चार्ज होता है, हेलमोटाइज लेयर में कौन सा चार्ज होता है। तो एक क्वेश्चन तो आपका ये भी बनता है। नेक्स्ट अपने देखते हैं DDL की प्रॉपर्टीज, वहाँ पे क्वेश्चन बनते हैं उनको देखते हैं। दो DDL की प्रॉपर्टी लिखाऊंगा, उसमें से आप इसको तीन चार कितनी भी प्रॉपर्टी लिख सकते हैं उसके देखकर। ठीक है, तो वो आप लिख लीजिए, properties of DDL, properties of DDL. पहली प्रॉपर्टी क्या है कि जब इसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट कोई भी सॉल्यूशन है मान लो ये, ठीक है, अब इसके अंदर जब मैं इलेक्ट्रोलाइट की कंसंट्रेशन बढ़ाऊंगा, इंक्रीज करूंगा, तो इसके अंदर क्या है, DDL जो है उसकी थिकनेस है वो वीक हो जाएगी, रेड्यूज हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, मतलब जब इसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट डालूंगा तो इसके अंदर जैसे मान लो पहले लूज बॉन्ड थे कैटायन और एनायन के बीच में, तो जब इसके अंदर कंसंट्रेशन ज़्यादा हो जाएगी तो बॉन्ड भी ज़्यादा टाइटली बनेंगे। ठीक है ना, तो ये जो एरिया था वो कम हो गया। इसलिए जब भी इसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट मिलाएंगे सॉल्यूशन के अंदर तो उसकी DDL जो है वो रेड्यूज हो जाएगी। ठीक है, तो अपने इस पॉइंट को किस टाइप से लिखेंगे, when electrolyte, when electrolyte concentration When electrolyte concentration increase in solution, in solution then DDL thickness is reduced. ठीक है, तो पहले तो यही प्रॉपर्टी है कि जब सॉल्यूशन के अंदर, ठीक है, जब सॉल्यूशन के अंदर इलेक्ट्रोलाइट की कंसंट्रेशन क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे, बढ़ा देंगे, तो क्या होएगा, जो DDL है वो रिड्यूस हो जाएगा, उसकी थिकनेस रिड्यूस हो जाएगी। तो पहली प्रॉपर्टी यही बनती है DDL की। ठीक है, सेकेंड प्रॉपर्टी क्या बनती है कि डाइवेलेंट जो कैटायन होते हैं, डाइवेलेंट का मतलब उस पर वैलेंसी दो होएगी, ट्राइवेलेंस का मतलब तीन, और मोनोवेलेंट का मतलब हो गया उस पर वैलेंसी कितनी है, एक है। ठीक है, एक वैलेंसी है उसको मोनोवेलेंट, दो है उसको डाइवेलेंट, तीन है उसको ट्राइवेलेंट। ठीक है, तो जब डाइवेलेंट कैटायन जो होते हैं, ठीक है, when divalent cation increase then DDL thickness reduce. ठीक है, when divalent cation increase then DDL thickness reduce, मतलब जब डाइवेलेंट की कैटायन की अमाउंट बढ़ेगी तो DDL की जो थिकनेस है वो भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। इसके लिए आपको एक सीक्वेंस याद रखना पड़ेगा, एड्जॉर्प्शन सीक्वेंस। ठीक है, उसको क्या बोला जाता है, एड्जॉर्प्शन सीक्वेंस के नाम से उसको जाना जाता है। तो वो आपको सीक्वेंस याद रखना है ताकि आपको हर एक क्वेश्चन आसान लगे। देखिए एड्जॉर्प्शन सीक्वेंस के अंदर क्या पढ़ेंगे कि सबसे ज़्यादा एड्जॉर्प्शन किसका होता है, उससे कम किसका होता है, उससे कम किसका होता है। तो सबसे ज़्यादा जो एड्जॉर्प्शन होता है वो होता है एल्यूमिनियम का, जिसपे वैलेंसी कितनी होती है, तीन होती है। उससे कम डाइवेलेंट कौन सा आ जाता है आपका, कैल्शियम, उससे कम मैग्नीशियम, उससे कम पोटेशियम, उससे कम सोडियम। ठीक है, अब इस टॉपिक को अच्छे तरीके से, यानी इस पार्ट को अच्छे तरीके से समझिएगा। ये जो सीक्वेंस लिखा है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जामिनर चाहे दो क्वेश्चन बना सकता है, तीन बना सकता है। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या याद रखना है कि जब एल्यूमिनियम डाला जाएगा तो DDL की थिकनेस बढ़ेगी या घटेगी, तो इसकी थिकनेस घटेगी, क्योंकि अभी अपने लिखा डाइवेलेंट, जो डाइवेलेंट कैटायन है वो इंक्रीज होंगे तो DDL की थिकनेस रिड्यूस होएगी, तो ट्राइवेलेंट है तो इससे तो बहुत कम हो जाएगी। ठीक है, तो एल्यूमिनियम से बेटा क्या हो रही है, थिकनेस रिड्यूस हो रही है, फिर उससे कम कैल्शियम से, फिर उससे कम मैग्नीशियम से, उससे कम पोटेशियम से और सबसे कम जो है सोडियम से होती है। अब आपको याद क्या रखना है कि जो DDL की थिकनेस है वो बढ़ती किससे है, कौन से कैटायन जो है जिनसे DDL की थिकनेस बढ़ती है, तो कौन से है वो, सोडियम और पोटेशियम। ठीक है, सोडियम और पोटेशियम दो कैटायन ऐसे हैं जिनसे DDL की जो थिकनेस है वो बढ़ती है। ठीक है, अब यदि आपसे एग्जाम के अंदर पूछा जाए कि इन चारों में से, ठीक है, ये जो चार हैं इन चारों में से किसके कारण DDL की थिकनेस बढ़ेगी, इंक्रीज होएगी, तो आपको कंफ्यूज होएगा कि सर पोटेशियम और सोडियम दोनों ही नाम आ रखे हैं, तो आपको ये सीक्वेंस ही याद रखना पड़ेगा कि सोडियम इसके अंदर लास्ट में आ रहा है, मतलब इससे इंक्रीज होएगी, उससे कम पोटेशियम, उससे कम मैग्नीशियम, कैल्शियम और एल्यूमिनियम। ठीक है, मतलब जो थिकनेस इंक्रीज होती है वो सोडियम से ज़्यादा होती है, उससे कम पोटेशियम से, फिर मैग्नीशियम में और इंक्रीज जो रिड्यूस हो जाएगी, कैल्शियम में उससे भी रिड्यूस हो जाएगी और एल्यूमिनियम में उससे भी रिड्यूस हो जाएगी। तो आपको ये सीक्वेंस जो है वो बच्चों अच्छे तरीके से याद रखना पड़ेगा। ठीक है, एग्जाम के अंदर यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। अब आते हैं फैक्टर अफेक्टिंग DDL. ठीक है, जो DDL है, डबल डिफ्यूज लेयर है, उसको कौन कौन से कारक है जो प्रभावित करते हैं, तो उसको लिखिए फैक्टर अफेक्टिंग DDL. ठीक है, diffuse double layer है उसको कौन कौन से फैक्टर इफेक्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो क्या आ जाएगा, वैलेंसी आ जाएगा, जो अभी अपनों ने प्रॉपर्टीज पढ़ी है। ठीक है, मतलब एक तो हो गया आपके मोनोवेलेंट, एक हो गया डाइवेलेंट। ठीक है, एक हो गया आपके मोनोवेलेंट, ठीक है, एक हो गया आपके डाइवेलेंट। ठीक है, मोनोवेलेंट से क्या हो रही है, DDL इंक्रीज हो रही है, और डाइवेलेंट से जो है DDL की थिकनेस है वो रिड्यूस हो रही है। तो आप उस पॉइंट जो है प्रॉपर्टीज है उसके अंदर भी लिख सकते हो कि मोनोवेलेंट होएगे उनसे DDL की थिकनेस इंक्रीज होएगी, जबकि डाइवेलेंट से जो है थिकनेस रिड्यूस होती है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, DDL थिकनेस इंक्रीज, और यहाँ पे आपको लिखना है DDL थिकनेस रिड्यूस। ठीक है, पहला फैक्टर समझ आ गया होगा वैलेंसी वाला कि यदि मोनोवेलेंट है तो DDL थिकनेस जो है वो इंक्रीज होएगी, और यदि डाइवेलेंट है तो जो DDL थिकनेस है वो रिड्यूस होएगी। तो ये इसका पहला पॉइंट है वैलेंसी वाला। सेकंड पॉइंट इसके अंदर अपने लेंगे साल्ट या ऐसे लिख लो इलेक्ट्रोलाइट कंसंट्रेशन, ठीक है, इलेक्ट्रोलाइट कंसंट्रेशन, ठीक है। अभी अपनों ने जो प्रॉपर्टी में पढ़े थे वो दोनों पॉइंट यहाँ पे लिख दिए भी ये इसको इफेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइट कंसंट्रेशन इंक्रीज होएगी तो क्या होएगा, DDL जो है उसकी थिकनेस रिड्यूस हो जाएगी। तो ये भी फैक्टर इफेक्ट करता है कि उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट की कंसंट्रेशन है वो कितनी है, ठीक है। यदि इलेक्ट्रोलाइट की कंसंट्रेशन आप इंक्रीज कर रहे हो तो DDL रिड्यूस होएगा। तो यहाँ पे लिख लो इस टाइप से, अभी आप इसको लिख सकते हो कि electrolyte concentration increase, DDL thickness reduce. आपको एरो से याद रखना है, इसका मतलब बढ़ रहा है, इसका मतलब घट रहा है, ठीक है। तो DDL की जो सॉरी इलेक्ट्रोलाइट कंसंट्रेशन है सॉल्यूशन के अंदर वो बढ़ रही है, मतलब DDL की थिकनेस कम हो रही है। नेक्स्ट पॉइंट है वो जैसे मैं नाम लिखूंगा तो I hope कि आपको समझ भी आ जाएगा, आप आसानी से उसका आंसर भी है वो देख सकते हैं कि क्या हो सकता है। पॉइंट का नाम है पीएच। अब यदि आपको वैलेंसी वाला इलेक्ट्रोलाइट कंसंट्रेशन वाला समझ आया हुआ है तो आप पीएच को आसानी से बता सकते हो कि हाँ सर पीएच का ये इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है। तो पीएच का क्या इफेक्ट पड़ेगा, अब देखिए 0 टू 14 पीएच होती है, ठीक है। जैसे जैसे 0 से 14 की तरफ चल रहे हैं तो अपने को किसकी कंसंट्रेशन जो है बढ़ती दिखाई दे रही है, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो है सोडियम अवेलेबल होता है, ठीक है, यानी एल्कलाइन जो सोइल है वहाँ पे सोडियम साल्ट ज़्यादा होते हैं। यहाँ पे कैल्शियम भी मिलता है, मैग्नीशियम भी साल्ट मिलता है और पोटेशियम भी मिलता है, ठीक है। यदि यहाँ की बात करूँ तो यहाँ पे एल्यूमिनियम जो है उसकी अमाउंट ज़्यादा होती है, मतलब जैसे जैसे पीएच बढ़ रही है DDL की जो थिकनेस है वो भी बढ़ रही है। मतलब यहाँ पे एल्यूमिनियम था तो उससे क्या थी, DDL की थिकनेस बहुत कम थी। सेकेंड नंबर में मैंने आपको पॉइंट लिखाया था कैल्शियम, कैल्शियम से जो है जो एल्यूमिनियम उससे ज़्यादा कैल्शियम की होती है। फिर कैल्शियम के बाद मैंने आपको पॉइंट लिखा है मैग्नीशियम, तो उससे भी बढ़ती है। वो मैग्नीशियम के बाद मैंने लिखा है आपको पोटेशियम, उससे भी बढ़ती है। और सबसे ज़्यादा जो है इंक्रीज किससे होती है, सोडियम से होती है। तो ये पॉइंट आपको अच्छे तरीके से याद रखना है कि पीएच बढ़ेगी, इसीलिए मैंने आपको बोला था कि आप पीएच का नाम देखते ही यदि आपके दिमाग की बत्ती जल रही है तो आप इसको देख के आसानी से बता सकते हो, ठीक है ना। तो क्योंकि सोडियम जो है वो हाई पीएच पे मिलता है, ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे पीएच इंक्रीज होएगी तो DDL थिकनेस जो है वो क्या होएगी, इंक्रीज होएगी, ठीक है। एग्जाम्पल इसके अंदर जैसे सोडियम है तो सोडियम के जो पीएच है वो हाई पीएच होती, हाई पीएच पे अवेलेबल होता है सोडियम, तो उसकी थिकनेस भी सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है। वो ज़्यादा थिक करेगा कहाँ, किसको, DDL जो है उसको, ठीक है। तो ये जो अपना छोटा सा टॉपिक था DDL diffuse double layer, जिसके अंदर अपनों ने पहले डायग्राम को समझा, उसके अंदर दो लेयर थी, नेगेटिवली चार्ज और पॉजिटिवली चार्ज लेयर, ठीक है। उनके अदर नेम है वो आपको अच्छे तरीके से याद रखना है। फिर अपनों ने इसकी दो प्रॉपर्टीज भी पढ़ी, ठीक है। एक के अंदर बोल रही थी कि कंसंट्रेशन इंक्रीज हो रही है तो DDL की जो थिकनेस है वो रिड्यूस होएगी। सेकंड पॉइंट में मैंने लिखाया था डाइवेलेंट के टाइम जो है उसकी अमाउंट बढ़ेगी तो DDL की थिकनेस घटेगी। फैक्टर अफेक्टिंग DDL के अंदर पढ़ा अपनों ने तीन पॉइंट, पहले के अंदर वैलेंसी के बारे में पढ़ा, यदि मोनोवेलेंट है तो DDL की थिकनेस बढ़ेगी, यदि डाइवेलेंट है तो DDL की थिकनेस घटेगी। सेकेंड नंबर पे आता है इलेक्ट्रोलाइट कंसंट्रेशन, इलेक्ट्रोलाइट कंसंट्रेशन बढ़ेगी तो DDL की थिकनेस घट जाएगी। थर्ड नंबर पे आता है पीएच, पीएच बढ़ेगी तो DDL की थिकनेस भी बढ़ेगी, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। आई होप कि आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा, ठीक है। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाना और ज़्यादा से ज़्यादा एग्रीकल्चर कम्युनिटी को इस प्लेटफॉर्म से जोड़िएगा। Thank you.